हेलो डेवलपर्स, सो कैसे हैं आप लोग? I hope आपको मज़ा आया होगा लास्ट प्रॉब्लम में। ठीक है, लास्ट प्रॉब्लम हमारी क्या थी? डिटेक्ट कैपिटल लेटर, ओके, जिसको हमने चारों लैंग्वेज में सॉल्व करके देखा था। ठीक है, और आज हम डिस्कस करेंगे पावर ऑफ टू के बारे में। पावर ऑफ टू क्या है, ठीक है, leetcode की एक प्रॉब्लम है, ओके, इजी मोड में है, इसका नंबर है 231। ओके, एंड एक बार हम देख लेते हैं पहले पावर ऑफ टू है क्या, उसके बाद हम सॉल्यूशन करना स्टार्ट करेंगे। पहले प्रॉब्लम को समझते हैं अच्छे से, ठीक है, उसके बाद ही हम कंडीशंस लगा पाएंगे। जब तक प्रॉब्लम नहीं पता होगी तो कंडीशंस आप कैसे लगाएंगे, ठीक है। चलिए, तो आपका पावर ऑफ टू कहता है कि गिवन एन इंटीजर एन, ठीक है, आपको एक एन नंबर का इंटीजर्स देना है, ठीक है, उसके बाद वो क्या करेगा, रिटर्न ट्रू कर देगा। कब? If it is power of two, otherwise return false. Power of two का मतलब क्या हुआ, ठीक है, मैं आपको अभी समझाऊंगा। ओके, उससे पहले हम देख लेते हैं, यहाँ पे एग्जाम्पल्स आपके दे रखे हैं, ठीक है। एग्जाम्पल वन में एन अगर आपने वन दे दिया है तो ट्रू रिटर्न हो जाएगा। पावर ऑफ टू ऑफ ज़ीरो, आपका इनपुट एन सिक्सटीन दे रखा है तो ये आपका क्या हो जाएगा, पावर ऑफ टू की है ये, ठीक है, जो आपका फोर दे रखा है। और थर्ड एग्जाम्पल में ये दे रखा है कि ये आपका कोई भी पावर ऑफ टू अगर नहीं है तो आपका फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। अब मैं आपको इसको डिटेल में एक्सप्लेन करता हूँ, ठीक है। Let me share my iPad screen first, ठीक है। I hope आपको ये दिखाई दे रहा होगा। ओके, सो चलिए अब हम इसको देखते हैं क्या है पावर ऑफ टू। सो आपने देखा होगा पावर ऑफ टू, अगर टू की पावर ज़ीरो है तो उसको हम लिखते हैं वन, ठीक। टू की पावर वन है तो वो आपका हो जाता है टू, टू की पावर थ्री, टू की पावर टू है तो वो आपका हो जाएगा फोर, और टू की पावर थ्री है तो वो आपका हो जाएगा एट। अगर आप ध्यान दो, ठीक है, वन को छोड़ के बाकी जितने भी आपके नंबर्स हैं सारे इवन्स हैं, ठीक है। तो एक कंडीशन तो हमारी ये हो गई कि अगर आपको वन मिलता है, एन की वैल्यू अगर वन है, ठीक है, तो डायरेक्टली आप रिटर्न कर दोगे ट्रू। पहली कंडीशन तो हमें इस वाली कंडीशन से मिल जाएगी, ठीक है। उसके बाद वो कह रहा है कि बाकी सारे इवन आ रहे हैं, ठीक है। <coughs> तो एक कंडीशन आपकी क्या हो जाएगी, अगर आपका कोई भी नंबर जो एन आपका मान लीजिए एन इक्वल दे दिया थर्टी वन, ठीक है, थर्टी वन आपका क्या है, ऑड, ठीक है। जब आपको ऑड नंबर अगर मिलता है, ठीक है, तब हम क्या मानेंगे भाई, इनडायरेक्टली ये आपका पावर ऑफ टू में तो हो नहीं सकता, ठीक है, तो आपका ऑड नंबर मिलेगा तो हम क्या कहेंगे, फॉल्स। मतलब क्या होगा, ऑड नंबर कैसे पता करते हैं, कोई भी नंबर है उसका मोड बाय टू कर दो, अगर वो इक्वल इक्वल वन के आ जाता है इसका मतलब वो है ऑड, ठीक है। ये रिमाइंडर क्या करता है, जो भी आपका रिमाइंडर होता है वो आपका रिटर्न कर देता है। अगर आप किसी भी नंबर को टू से डिवाइड करोगे, ठीक है, अगर वो सक्सेसफुली डिवाइड हो जाएगा तो रिटर्न कर देगा ज़ीरो, रिमाइंडर ज़ीरो बचेगा। और अगर आपका डिवाइड टू से नहीं होता है तो उसका रिमाइंडर आ जाएगा वन, ठीक है। तो यहाँ से हमें दूसरी कंडीशन पता चल गई कि भाई अगर मेरा नंबर ऑड कहीं पे भी मुझे मिल जाएगा, ठीक है, तो मेरा क्या होगा, रिटर्न फॉल्स।
ठीक, यहाँ से हमें दो चीज़ें पता चली। अब तीसरा हमें पता कैसे चलेगा भाई कि ये आपका पावर ऑफ टू में है या नहीं है, ठीक है। तो आप ध्यान से देखो, एक तो ये इवन है, दूसरा क्या है कि आपका power one, power two, power three, ठीक है। अगर मैं एट बाई टू कर दूँ मुझे क्या मिल जाएगा, फोर, और फोर क्या है, टू की पावर जो थ्री है उससे जस्ट अबव, ठीक है। कहने का मतलब क्या हो गया, अगर मैं टू की पावर एन को डिवाइड कर दूं एन से, ठीक है, यहाँ मैं लिख देता हूँ, इसको थोड़ा सा स्क्रॉल कर देते हैं। अगर मैं टू की पावर एन को डिवाइड करता हूँ एन से, ठीक है, तो मुझे क्या मिलेगा, टू की पावर एन माइनस वन, ठीक है। अगर मैं टू की पावर एन माइनस वन को डिवाइड करता हूँ एन से तो मुझे मिल जाएगा टू की पावर एन माइनस टू, ठीक है। ये कहाँ तक जाएगा, ठीक है, मान लीजिए टू की पावर एन माइनस आपका कितना है, N minus one by two, ठीक है। तो अगर आप ऐसे जाते हो, ठीक है, तो ये आपका क्या हो जाएगा, टू की पावर एन, इस वाली कंडीशन को पहले हटाते हैं, मान लीजिए आप एन तक आ गए, ठीक है, टू की पावर एन माइनस एन, तो आपका अगर इस टू से डिवाइड करेंगे तो आपका आ जाएगा ज़ीरो, ठीक है। कहने का मतलब क्या है कि अगर आप हर बार इस नंबर को डिवाइड करते चले जाओगे, ठीक है, जो पावर है उससे अगर आप डिवाइड करते चले जाओगे, that means her bar N से आप डिवाइड करते चले जाओगे उसको, ठीक है, और यहाँ पे आपका एन की जगह हम लेंगे टू, ठीक है, क्यों? क्योंकि जब टू से डिवाइड आप कर रहे हो, एक चीज़ ये ध्यान रखिए, ठीक है, तभी तो वो एक आपका प्रीवियस नंबर पे आ रहा है, एन माइनस वन पे आ रहा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एन की जगह टू कर देंगे, और यहाँ पे आपका जब भी आप टू की पावर एन को टू से डिवाइड करते हो तो आपको मिलेगा टू की पावर एन माइनस वन। टू की पावर एन माइनस टू को अगर आप डिवाइड करते हो तो आपको मिल जाएगा, ठीक है, टू की पावर एन माइनस थ्री। तो ये चीज़ हमें पता चल गई। तो हम क्या करेंगे, वन बाय वन इसको डिवाइड करते चले जाएंगे। चाहो तो आप लूप में लगा दो, चाहे यहाँ पे आप रिकर्जन यूज़ करो, ठीक है, वो आपकी कंडीशंस पर डिपेंड करता है कि आप क्या यूज़ करना चाह रहे हो, ठीक है। तो हमें दूसरा लॉजिक भी मिल गया, ठीक है। पहला लॉजिक हमारा क्या था कि भाई अगर टू की पावर ज़ीरो है और मुझे अगर वन मिल गया तो मैं रिटर्न कर दूंगा ट्रू, ठीक है, that means ये आपका टू की पावर्स में है। अगर मुझे कोई भी ऑड नंबर मिलता है तो मुझे पता चल जाएगा कोई सा भी ऑड नंबर हो वो टू की पावर्स में इंक्लूड होगा ही नहीं, तो ये आपका रिटर्न कर दूंगा फॉल्स, ठीक है। और बाद में उसी चीज़ को बार बार रिपीट करने के लिए मैं क्या करूँगा, ठीक है, उसको टू से डिवाइड करूँगा, मुझे उससे प्रीवियस मिल जाएगा, एक टू की पावर कम मिल जाएगा, ठीक है। और जब मुझे वो मिल जाएगा तो उसको फिर फर्दर मैं चेक करूँगा क्या वो वन है, नहीं है, अगर वन नहीं है क्या वो ऑड है, नहीं है, ठीक है, फिर डिवाइड कर दो, ठीक है। तो ये कंडीशंस हमें यहाँ पे टू की पावर टू गेट करने में यूज़ होगी, ठीक है। तो देखते हैं पावर ऑफ टू कैसे आपका वर्क करता है। चलिए आ जाते हैं अपने पेज पे।
ठीक है, अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम कोडिंग करना स्टार्ट करेंगे। ठीक है, सबसे पहले मैं C++ ले लेता हूँ। ओके, सो देखिए यहाँ पे जो मेथड ऑटोमेटिकली आपको दिया है कि भाई रिटर्न होना चाहिए बूल वैल्यू। ठीक है, बूल वैल्यू का मतलब क्या हुआ, या तो ट्रू रिटर्न करो या फॉल्स। ओके, कोई बात नहीं। ठीक है, अब सबसे पहले हम क्या करेंगे, मैंने आपको बताया था कोई भी प्रॉब्लम करने से पहले आप ये ज़रूर चेक कर लो कि ये प्रॉब्लम भाई जो आपको इंटीजर एन मिला है वो सही है या नहीं है। ठीक है, अब वो कैसे चेक होगा, मैं चेक करूँगा कि एन अगर वन से छोटा है हम्म तो भाई ये आपका गलत नंबर है। ठीक है, मुझे ये चाहिए ही नहीं, तो मैं क्या करूँगा, रिटर्न कर दूंगा। ठीक है, क्या रिटर्न कर दूंगा, फॉल्स। सिंपल। ये तो मेरा हो गया वेरीफाई करने के लिए कि क्या मेरी प्रॉब्लम में जो मुझे पैरामीटर मिल रहा है क्या वो वैलिड है या नहीं है, जो मुझे रिक्वायरमेंट है। ठीक है, चलिए ये कंडीशन हो गई। दूसरी कंडीशन मैंने आपको बताया था, देखिए एग्जाम्पल वन जो आपको मैं एक्सप्लेन करूंगा अब <clears throat> अब अच्छे से आपको क्लियर होगा। एग्जाम्पल वन में वो कह रहा है अगर आपको n is equal to one मिल जाता है तो आप उसको ट्रू रिटर्न करो। क्यों करोगे भाई, क्योंकि टू की पावर ज़ीरो है, ठीक है, और उसकी वैल्यू होती है वन। ठीक है, और टू की पावर में जो भी वैल्यू आएगी वही हमें फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो एक कंडीशन हम क्या लगाएंगे, चेक करेंगे भाई यहाँ पे। ठीक है, इफ if तो हमने लगा दिया, क्या कर रहे थे हम, ठीक है, इफ अगर आपका n इक्वल इक्वल वन के है, ठीक है, तब रिटर्न कर दो आप ट्रू। ठीक है, फर्स्ट कंडीशन हमारी हो गई। अब ये क्या कह रहा है, सेकंड एग्जाम्पल को बाद में देखेंगे, थर्ड वाले को देखते हैं कि n अगर थ्री है, that means कोई भी ऑड नंबर है n अगर, तो डायरेक्टली भाई इसको फॉल्स रिटर्न कर दो। ठीक है, सॉरी, तो अब हम यहाँ पे लगाएंगे कंडीशन n, सॉरी, ठीक है, n mod to, क्या वो इक्वल इक्वल है वन के? अगर वो भाई वन के इक्वल है मतलब ऑड नंबर है, और जब ऑड नंबर है तो मैं कर दूंगा यहाँ पे return false, return false, sorry थोड़ा सा तबीयत ठीक नहीं है, ठीक है, तो इसको बैकग्राउंड म्यूजिक को इग्नोर करिएगा। हाँ ठीक है, चलिए अब आ, हमारी दो कंडीशन, दो एग्जांपल्स के ऊपर हमने कंडीशन लिख दी। ठीक है, एक चीज़ ध्यान दीजिए, जब भी आप इसको leetcode की प्रॉब्लम को रीड आउट करते हैं, ठीक है, तो 90% सॉल्यूशन तो वो आपका स्टेटमेंट में और आपके एग्जाम्पल में दे देता है कि कौन सी कंडीशन आपको रखनी है, है ना। तो जो मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ बहुत माइनर है, I know, ठीक है, लेकिन जब आप प्रॉब्लम को सॉल्व करते हो तो बहुत ज़रूरी हो जाता है। यूजली हम क्या करते हैं, अच्छा भाई एग्जाम्पल ये है, एग्जाम्पल ये है, प्रॉब्लम को पढ़ा और काम करना आपने स्टार्ट कर दिया, फिर आप फंस गए कि भाई कहाँ पे क्या हो रहा है हमें तो पता ही नहीं।
ठीक है। अच्छा ठीक है, तो यहाँ पे हमारी ये वाली कंडीशन भी लग गई। अब मैं बात करता हूँ इसकी, ठीक है, कि n अगर 16 होता है तो ट्रू करो, लेकिन वो कब करेंगे भाई, ठीक है। मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा रिकर्सन। आप चाहो तो लूप यूज़ कर लो, वाइल लूप में लगा के इस कंडीशन को आप कर सकते हो। मैं अभी नेक्स्ट प्रॉब्लम जो है पावर ऑफ थ्री, ठीक है, उसमें जितनी प्रॉब्लम्स होंगी मैं ट्राई करूँगा उनको वाइल लूप में करने की, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, उसमें मैं आपको वाइल लूप बता दूंगा, यहाँ मैं रिकर्जन बता रहा हूँ। देखो मेरा मेन मोटो ये है कि आपको हर टाइप की प्रॉब्लम को सॉल्व करना आना चाहिए, चाहे बाय रिकर्जन हो या बाय फॉर लूप हो, चाहे वाइल लूप हो, ठीक है, या बाय एनीथिंग, ठीक है, जो भी आप यूज़ करना चाह रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। क्या रिटर्न कर दूंगा, रिटर्न हम कर देंगे जो मैंने मेथड कॉपी किया है, सॉरी यहाँ पे ये पूरा कोड मैंने कॉपी कर लिया था, ये रहा, ठीक है। और यहाँ पे एन रिटर्न करते हैं। अब यहाँ एन रिटर्न नहीं करेंगे, मैंने आपको बताया था एक एन आपने चेक कर लिया, अब आपको प्रीवियस टू की पावर चेक करनी है, तो वो कैसे करोगे, n by two, that's it, ठीक है। बस आपको इतना सा करना था और कुछ नहीं है। इसको मैं इधर पुट कर देता हूँ क्योंकि भाई मुझे रन भी करना पड़ेगा। हम्म, चलिए, सो यहाँ पे हम इसको करते हैं रन, ठीक है। इतने रन हो रहा है तो इसको थोड़ा सा और हिला देते हैं हम अपने चेहरे को, ठीक है, ऐसी जगह रख देते हैं जहाँ पे हमें ज़रूरत ही नहीं होगी फिर हिलाने की। हम्म, ओके, सो इतने में आपको सेट कर रहा था और आपने देखा यहाँ पे कोड आपका रन हो गया। टेस्ट केस अगर आप चाहो वन की जगह कुछ भी लिख के देख लो, थर्टीन लिख दो, ठीक है। थर्टीन लिख रहे हो, ऑड नंबर है, तो अब आपका क्या होना चाहिए, फॉल्स आएगा, ठीक। आउटपुट फॉल्स आ गया, उसको एक्सपेक्टेड भी फॉल्स था, वेरी गुड, अरे वाह, आपने C++ कोड कर लिया, ठीक है। अब ये आप टेस्ट कर चुके हो, ओके। अब हम इसको करेंगे सबमिट, ठीक है। अब एक बार और समझिए यहाँ पे क्या हो रहा था, ठीक है। सपोज आपने यहाँ पे दे दिया थर्टीन, ठीक है, पहली बार लूप चला, एन में थर्टीन आया, क्या वो वन से छोटा है? नहीं, ठीक है, वन से बड़ा है। तब हम क्या करेंगे, अगली कंडीशन में आएंगे क्योंकि कंडीशन तो फॉल्स हो गई। <clears throat> फिर हम चेक करेंगे, अरे भाई क्या आपका एन डबल इक्वल वन जो है, ठीक है, that means N क्या वन के इक्वल है, ये तो थर्टीन है, वन तो है ही नहीं, तो भाई यहाँ से भी आप क्या कर दोगे, रिटर्न नहीं करोगे कुछ, नेक्स्ट आपका स्टेटमेंट पे हम चलेंगे। फिर ये चेक कर रहा है कि क्या भाई यहाँ पे n mod two equal equal one है, कहने का मतलब ये हुआ क्या ये टू से डिजिबल है या ये <clears throat> odd number है, अरे भाई ये तो थर्टीन है, ऑड नंबर है, तो डायरेक्टली यहाँ पे रिटर्न हो जाएगा फॉल्स, ये आपका रिकर्सन पे आएगा ही नहीं, ठीक, ओके। अब सपोज यहाँ पे मैं वैल्यू ले लेता हूँ एट, ठीक है, अ, पहली बार में देखिए मैं सारी चीज़ें ज़्यादा <clears throat> detail में एक्सप्लेन कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद जब मैं Python और अगर Java और Swift लैंग्वेज में जब मैं कोड को लिखूंगा, ठीक है, तो मैं वहाँ पे ये चीज़ें इतना डिटेल में एक्सप्लेन नहीं करूँगा क्योंकि फर्स्ट टाइम पे मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया इसको, ठीक है। लेकिन हाँ, कोड में अगर कुछ चेंजेस होंगे, कुछ और रिक्वायरमेंट एक्स्ट्रा ऐड हो जाएंगी तो डेफिनेटली मैं आपको ये चीज़ बताऊँगा। ओके, तो आपने इनपुट दिया एट, आपको मिल गया ट्रू। अब ये ट्रू कैसे मिला, चलिए कंपाइल करके देखते हैं। यहाँ पे सपोज आपका एट था, क्या एट आपका वन से छोटा है? नहीं, कोई बात नहीं, कंडीशन फॉल्स, नीचे आएंगे। क्या एट आपके वन के इक्वल है? नहीं, ठीक है, नीचे आएंगे। क्या एट आपका ऑड है? नहीं, ठीक है, तो फिर नीचे आ जाएंगे। फिर यहाँ पे क्या होगा, रिकर्सन, that means recursion क्या होता है, सेम मेथड को आप उसी मेथड के अंदर दोबारा से कॉल कर रहे हो, ठीक है, विद the different value. और ये चीज़ जो आपकी कार्य हो रहा है वो आपका स्टैक में चलता है, ठीक है। स्टैक में आपको आगे जाके बताऊंगा, ठीक है, जब स्टैक की प्रॉब्लम्स आएंगी तो उसको डिटेल में आपको एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है, कि कैसे रिकर्सन में आपका स्टैक वर्क करता है, सारी चीज़ें आपकी काम करती हैं। अब देखिए आपने क्या किया, एन बाई टू कर दिया, मतलब आपकी वैल्यू कितनी थी, एट, ठीक है। अब वो कितनी हो जाएगी आपकी, फोर। अब यहाँ पे मुझे फोर मिल गया। अब मैं इधर आया, क्या फोर वन से बड़ा है या छोटा है? भाई फोर तो वन से बड़ा है, नहीं, कंडीशन टू, ठीक है। क्या वन के इक्वल है फोर? नहीं। क्या वन आपका ऑड है, सॉरी फोर आपका ऑड है? नहीं। फिर से वो रिकर्जन कॉल करेगा। अब यहाँ पे एन की वैल्यू कितनी थी, फोर, अब क्या हो जाएगी, टू, ठीक है। अब वो फिर से इधर आएगा, क्या भाई टू वन से बड़ा है? हाँ है। क्या टू वन के इक्वल है? नहीं है, ठीक है। और यहाँ से आप पता करोगे क्या ये अभी भी ऑड नंबर है? नहीं है, क्योंकि भाई जब दो से डिवाइड कर रहे हो और आपकी स्टार्टिंग में इवन नंबर था तो ये कंडीशन तो आपकी चलेगी ही नहीं, चाहे कुछ हो जाए, ठीक है। अब फिर से मैं यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब यहाँ पे हमने क्या किया, टू अगर आपका यहाँ पर है और टू से डिवाइड कर रहे हो, ठीक है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, वन, एन में क्या चला जाएगा, वन, ठीक है। इसके बाद यहाँ वन के इसके ये कंडीशन तो ट्रू होगी नहीं अभी। अब आपकी यहाँ पे देखिए एन इक्वल इक्वल वन आपका इक्वल हो जाएगा, क्योंकि यहाँ से आपका वन गया है, ठीक है। और यहाँ पे आपका ये ट्रू हो जाएगा, और जैसे ही ये ट्रू होगा that's it, आपको पता चल गया भाई ट्रू मुझे मिल गया कि हाँ ये टू की पावर में नंबर्स आता है, गॉट it, ठीक है। और स्टैक कैसे वर्क करता है, स्टैक आपका वो मैं आपको अच्छी तरह से एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है, कि कैसे रिकर्सन आपका चल रहा है, तो इसके लिए अभी टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अभी आप एक बस एक चीज़ समझिए कि बार बार हम इस मेथड को कॉल करा रहे हैं, ठीक है, वो अलग अलग वैल्यू से कर रहे हैं जब तक आपका एन वन के इक्वल नहीं हो जाता। अगर वो आपका टू की पावर में है वो नंबर, तो डेफिनेटली आपको ये कंडीशन पहले सॉल्व हो जाएगी, और अगर वो टू की पावर में नहीं है तो फर्स्ट टाइम पे ही आपको पता चल जाएगा कि ये ऑड नंबर है, आपको आगे चीज़ें करने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो देखा आपने तीनों एग्जाम्पल से मैंने कंडीशंस कैसे निकाल के यहाँ पे रख दी।
सिंपल। हम्म, चलिए अब हम इसको कर देते हैं सबमिट। C++ का कोड था और यहाँ पे हम सबमिट करते हैं, हमें क्या रिस्पॉन्स मिलेगा, वाह। ठीक है, अभी तक आपने जितने भी कोड सबमिट करे हैं उसमें आपका 61.60% फास्टर है। ठीक है, चलिए, और ये आपका रन टाइम में थ्री एम एस ले रहा है। ठीक है, और ये आपका सिक्स एम बी है। अगर देखो यहाँ पे मैं आपका टेस्ट केस वन कर देता हूँ, एक बार ट्राई करके देखते हैं। ये आपका आ गया और इसको हम कर देते हैं एक्सेप्ट और फिर करते हैं सबमिट। ठीक है, ये देखिए अब मैंने टेस्ट केस वन लिया था, ठीक है, क्योंकि वन टाइम पे फर्स्ट टाइम पे ही उसका हो गया, तो मेरा क्या होगा, इस टेस्ट केस के अकॉर्डिंग आपका जो टेस्ट आपने सबमिट किया है वो हंड्रेड परसेंट है। जितने भी लोगों ने अभी तक सबमिट किया है, ठीक है, उनमें आपका जो सबमिटेड कोड है वो हंड्रेड परसेंट फास्टर देन है। Got it, okay great. So हमारा ये काम हो चुका है। अब एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा आगे बढ़ने से पहले, क्योंकि वो चीज़ मैं अभी करने वाला हूँ। क्या है, मैं यहाँ पर C++ दिखा रहा हूँ, Java भी दिखा रहा हूँ, Swift भी दिखा रहा हूँ, Python भी दिखा रहा हूँ। अच्छा ठीक है, तो डिफरेंस क्या होता है लैंग्वेज में, क्या है लैंग्वेज? तो लैंग्वेज में आपका कोई डिफरेंस नहीं होता। अगर मैं कॉन्सेप्ट की बात करता हूँ, ठीक है, किसी में ज़्यादा कॉन्सेप्ट है, किसी में पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट के लिए आपको मल्टीपल मेथड्स मिल गए हैं जिनको, जैसे C++ में आप सारे कोड को लिखोगे, ठीक है, Java में आपका एक मेथड प्री डिफाइंड मेथड बना हुआ है, उस मेथड को आपने कॉल कर लिया, उसका थोड़ा सा सिंटेक्स चेंज है, that's it. ये आपकी होती है लैंग्वेज, ठीक है, अकॉर्डिंग टू मी, ठीक है, ये मेरा पर्सनल व्यू है क्योंकि मैं मल्टीपल लैंग्वेज पे वर्क कर चुका हूँ। बाकी आपका क्या है, कॉन्सेप्ट किसी में कुछ ज़्यादा होते हैं, किसी में कम अच्छे हो जाते हैं, ठीक है, बस इससे और कुछ नहीं होता। हाँ, अब एक चीज़ जो मैं ये बताना चाह रहा हूँ, ये मैंने क्यों आपको बताया, ठीक है, C++ हो जाए, Java हो या आपका Python हो या Swift हो या एनी अदर Java स्क्रिप्ट या कुछ और लैंग्वेजेस हो, ठीक है, वहाँ क्या होता है, कुछ आपके पैरामीटर बेसिक चीज़ें ऐसी होती हैं जिनका सिंटेक्स सेम रहता है 99%, 100% नहीं कहूँगा, 99%, ठीक है। क्यों? अगर मैं इफ़ की बात करूँ, इफ़ को यूज़ कर लिखने के लिए हमें इफ़ किसी भी लैंग्वेज में आप जाओ, जो मैं चारों लैंग्वेज अभी पढ़ाऊंगा, हर जगह इफ़ ही लिखते हैं। स्विच केस में स्विच ही लिखते हैं, फॉर में फॉर ही लिखते हैं, बस थोड़ा लिखने का हल्का सा तरीका चेंज हो जाता है, ठीक है, इसलिए मैंने 99% कहा, लेकिन आपके 99% जो चीज़ें हैं सेम रहती हैं, ठीक है। अब मैं ये ऐसा क्यों कह रहा हूँ, ये भी पॉइंट बनता है भाई, आप ऐसा क्यों बोल रहे हो। अब ये चीज़ देखिए, मैं यहाँ पे इस कोड को कॉपी कर रहा हूँ, डायरेक्ट Java में किया, मैं नहीं लिख रहा Java का कोड, मैंने सिंपली ये डाल दिया। तो अब मैं आपसे पूछना चाह रहा हूँ, क्या ये चलेगा या कोई एरर देगा, क्योंकि ये C++ का कोड है और आप कहोगे भाई C++ का कोड है, आप Java में कैसे यूज़ कर सकते हो। भाई चेक करते हैं, ठीक है, क्यों? क्योंकि हमने Java पढ़ी है और जो Java डेवलपर्स इस कोड को देख रहे हैं तो उन्हें पता होगा कि हाँ भाई Java में इफ़ को ऐसे ही डिनोट करते हैं, ठीक है, और रिटर्न भी ऐसे ही करते हैं, फंक्शन को भी ऐसे ही कॉल करते हैं, ठीक है। अब आप देख लीजिए यहाँ पे मैं क्या करूँगा, रन कोड, ठीक है, और यहाँ पे मुझे क्या हो जाएगा, सक्सेस मिल गया दोस्तों। देखिए सेम कोड जो Java में था वही मैंने C plus plus, same code जो C++ में था वही मैंने Java में डाला और वो रन कर गया। ठीक है, क्यों? क्योंकि 99% जो आपके सिंटेक्स होते हैं पर्टिकुलर कॉन्सेप्ट को यूज़ करने के लिए, ठीक है, वो आपके सेम होते हैं। ठीक है, अब मैं इसको सिंपल सबमिट कर दूंगा। लो सर इसको सबमिट कर लीजिए और हमें बता दीजिए हमारा आउटपुट कितना आया। ये देखिए फास्टर देन 14.55%। ठीक है, ये डिपेंड करता है जब आप सबमिट करते हो, मल्टीपल लोगों ने सबमिट कर रखा है और आपकी स्पीड पे भी डिपेंड करता है, तो don't worry, इस पर इतना मेजर मत करना। लेकिन हाँ, आपको चीज़ें समझनी है कैसे क्या काम कर रहा है, कैसे हो रहा है। ठीक है, अब ये देखिए मैंने C++ का कोड डायरेक्टली Java में यूज़ किया है। ठीक है, अब एक जादू और दिखाते हैं। ठीक है, क्या, अब मैं जाता हूँ Swift. ठीक है, देखना कि क्या काम चलता है इन लैंग्वेजेस में, क्या करती है लैंग्वेज। लैंग्वेज कुछ नहीं है, ठीक है, आपके क्या है, सेट ऑफ रूल्स हैं जो कि कंपाइलर्स में लिखे गए हैं, और वो कंपाइलर्स उन सेट ऑफ रूल्स के अकॉर्डिंग ही आपके जो कोड है, ठीक है, that means जो बाइट कोड या आप जिस, जैसे Java में है तो बाइट कोड में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, तो वो जो कन्वर्टर्स होते हैं बाइट कोड में कन्वर्ट करते हैं, वो क्या करते हैं, आपकी जो हाई लेवल लैंग्वेज है उसको कन्वर्ट करते हैं लो लेवल लैंग्वेज में, ठीक है, असेंबली लैंग्वेज में या 0101 में, ठीक है। जब वो उसमें कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है, तो वो तो किसी मशीन में लोड हो जाता है, रन हो जाता है, ठीक है। लेकिन भाई कंपाइलर मान लीजिए C++ का कंपाइलर है या Java का कंपाइलर है, Swift का कंपाइलर है, ठीक है, तो ये आपका क्या करते हैं, मोस्ट ऑफ द रूल्स जो हैं सेम ही रहते हैं, ठीक। इसीलिए आपका जब कोड कंपाइल होता है तो इफ देखिए चाहे आप Swift में लिख दो, Java में लिख दो, या आपका C++ में लिख दो या सी में लिख दो, ठीक है, इनका जो सिंटेक्स है वो सेम ही है। जो ये लैंग्वेज फॉलो करती हैं, स्टैंडर्ड जो इनके होते हैं, जो भी लैंग्वेज के कंपाइलर्स जो भी क्रिएट करते हैं, ठीक है, तो वो स्टैंडर्ड अपना पुट करते हैं, ठीक है। जैसे अगर आप जाओगे ऊप्स के कॉन्सेप्ट पे क्लास आप जाओगे तो क्लास को लिखने का कहीं पे कुछ और तरीका है, Swift में कुछ और तरीका है, ठीक है। मेथड को यूज़ करने का या लिखने का तरीका, डिक्लेरेशन का तरीका किसी लैंग्वेज में अलग है, लेकिन इन शॉर्ट आपका क्या है, समराइज अगर आप देखो तो कॉन्सेप्ट सबके सेम ही है। वो क्या करते हैं, बस लैंग्वेज को थोड़ा डिफरेंट करने के लिए आपके सिंटैक्स थोड़ा सा डिफरेंट कर देते हैं, डिफरेंट कर देते हैं। That means compiler में उस पर्टिकुलर चीज़ के लिए वो क्या करते हैं, रूल बना देते हैं, that's it, ठीक है। अब देखिए सेम कोड को मैं यहाँ पे रन करूँगा और मैं चेक करता हूँ। अभी मैंने वही कोड को C++ में किया, वही कोड को Java में किया, वही कोड को अब मैं कहाँ डाल रहा हूँ दोस्तों, Swift में, ठीक है। वाह, एक्सेप्टेड। और मैं सबमिट करूँगा तो होपफुली सबमिट भी हो जाना चाहिए, ठीक। ये देखिए 85% आपका क्या है, फास्टर दे दें, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ Python की। Python अपने आप में एक अलग ही चीज़ है भाई, ठीक है। यहाँ पे आपने 7-8 लाइनें लिखी हैं, वहाँ पे आपका 2-3 लाइन में हो जाएगा, वो Python है। इफ़ कंडीशन को लिखने के लिए इफ़ कीवर्ड यूज़ करता है, लेकिन आगे का जो सिंटेक्स होता है जो कर्ली ब्रेसेस की जगह वो इंडेंटेशन यूज़ करता है, कॉलन यूज़ करता है, ठीक है। वो Python के कंपाइलर के अपना रूल्स है, सेट ऑफ रूल्स है उसके, ठीक है। इसलिए मैं इसको अभी पूरा कॉपी पेस्ट नहीं करूंगा, ठीक है। Python अपने आप में अलग है, ठीक है, लेकिन हाँ जो बेसिक चीज़ें हैं वो सेम है, चाहे वो इफ़ ले लो, एल्स ले लो, ठीक है, चाहे Swift केस ले लो, स्विच केस ले लो, चाहे फॉर लूप ले लो, ठीक है। बस लिखने का तरीका अलग हो गया है और उसमें सेट ऑफ रूल अलग हो गए हैं, काफ़ी ईजी हो गया है आपको समझाने के लिए, ठीक है। इसलिए ज़्यादातर डेवलपर्स जब न्यू ईयर होते हैं तो Python चूज़ करते हैं, ठीक है। या अगर आप कंपटीशन या कॉम्पिटिटिव programming कर रहे हैं तो ज़्यादातर हम Python यूज़ करते हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत कम टाइम में आपका कोड जो है वहाँ पे वैलिड हो जाता है, रन हो जाता है और आप लिख सकते हो। अब देखिए Python में क्या करना है, सबसे पहले मैं क्या करूँगा, वही कंडीशन लिखूँगा, ठीक है। अब वही कंडीशन क्या होती है, कंडीशन आपकी वही है क्या भाई, चेक तो करोगे ना कि आपका नंबर वैलिड है या नहीं है, ठीक है। ये हमने क्या करा, ओके अ, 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 या ठीक है, और यहाँ पे कर्ली ब्रेसेस की जगह आप लगाओगे कॉलन, और फिर आपका आ जाएगा इंडेंटेशन। इंडेंटेशन में आप लिख दोगे भाई रिटर्न कर दो, अगर वैल्यू सही नहीं है तो मुझे नहीं चाहिए, ठीक है, मुझे वैल्यू चाहिए फॉल्स। अब एक चीज़ देखो, आपके बाकी तीन लैंग्वेज में फॉल्स को लिखने का सेम तरीका बूलियन वैल्यू में, ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या है, एफ कैपिटल हो गया। चीज़ वही है दोस्तों, बस थोड़ा सा ही चेंज होता है, ठीक है। अब ठीक है, मेरा इतना काम हो गया। अब मैं कोड लिखूँ, कंडीशन लिखूँ। अब देखिए मैं वहाँ पुरानी चाहूँ तो पुरानी कंडीशंस को यहाँ पे अप्लाई कर सकता हूँ, ठीक है, लेकिन Python के अंदर मैं एक नया तरीका और बताना चाह रहा हूँ आपको, ठीक है। अगर आपने बिट वाइज या एंड ऑपरेटर्स देखे होंगे, ठीक है, एंड बिट वाइज और बिट वाइज, ठीक है, तो वहाँ कैसे यूज़ होते हैं वो मैं आपको भी समझाना चाहूँगा, ठीक है। यहाँ पे मैं लिखता हूँ एन एंड एन माइनस वन, ठीक है, और डबल इक्वल ज़ीरो, और ये आपका जब माइनस कर रहा है तो मैंने कहा कि भैया पहले इस ब्रैकेट को सॉल्व करो, उसके बाद आगे जाके काम करो। मैंने कहा कि अगर एन एंड, ठीक है, एन बिट वाइज जो आपका है वो एन माइनस वन अगर आप करते हो, ये कंडीशन होती है, तो आपका अगर ज़ीरो आता है उस सॉल्व होने के बाद, तब आप क्या करोगे, उसको ट्रू रिटर्न कर दोगे। अब सर आपने क्या कह दिया भाई, क्या हो गया ये, ये हमें तो समझ में आ ही नहीं रहा। Don't worry, मैं अभी आपको समझाता हूँ इसको। पहले मैं आपको दिखाता हूँ रन करके, ठीक है। रन करेंगे, सबमिट करेंगे और फिर उसके बाद मैं आपको इसको पूरा एक्सप्लेन करूंगा इस लाइन का मतलब क्या है। देखिए एक्सेप्ट हो गया, सबमिट हो गया। अब आप चाहो तो जो अभी आपने C++ में कोड लिखा है उसी को बस थोड़ा सा चेंज करके यहाँ पे भी लिख सकते हो, ठीक है। लेकिन यहाँ पे रिकर्जन को करने के लिए थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, ठीक है, अभी तो इसलिए मैंने आपका नया तरीका यहाँ पे एक और आपको बताना चाह रहा था, ठीक है, जो कि मैं लेके आया। देखिए सबमिट भी हो गया, इतने परसेंट आपका फास्टर देने है अदर्स वन से, ठीक है। अब मैं अपना एक ना सिस्टम ओपन करता हूँ आईपैड को, और यहाँ पे ले लेते हैं, रुकिए, Mirroring MacBook Air, okay got it. ठीक, अब देखिए मैं क्या कहना चाह रहा हूँ आपसे, ठीक है। वहाँ लिखा हुआ था n n n minus one double equal zero. अब भाई इसका मतलब क्या हुआ? अब देखिए, आपको याद है, आप अगर वन है, या मैं बात करता हूँ, इधर लिख लेते हैं डेसिमल और इधर लिख लेता हूँ बाइनरी, ठीक है। डिजिटल लॉजिक में आपने ये चीज़ करी होंगी, ठीक है। अगर ज़ीरो है तो उसको मैं लिख देता हूँ, जितने भी ज़ीरो लगा दो ज़ीरो ही रहेगा ऑल, ठीक है। अगर वन है तो यहाँ पे आपका आ जाएगा वन, ठीक है, और बाकी सारे ज़ीरो। अब ये क्या हो रहा है, ये थोड़ा अभी मैं आपको और एक्सप्लेन, अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको अभी एक्सप्लेन करूँगा इस जगह पे, ठीक। अगर आपका टू है, ठीक है, तब उसको हम क्या लिखेंगे, ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक। अगर आपका थ्री है तब उसको हम क्या लिखेंगे, वन ज़ीरो, ठीक है, ज़ीरो नहीं, वन ज़ीरो ज़ीरो, ये आपका थ्री हो गया। अगर आपका फोर है, फोर के लिए आप क्या करोगे, ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक। अगर आपका फाइव है तो ऐसे ही आपका ये चलते चले जाएंगे, ठीक है। चलिए अब मैं बात करता हूँ ये हो क्या रहा है, ये कन्वर्ट कैसे हो रहे हैं। तो जब आपने अगर डिजिटल लॉजिक में पढ़ा होगा, ठीक है, तो ये पोजीशंस होती हैं, ठीक है, जो बाइनरी नंबर को किस में कन्वर्ट करती हैं, डेसिमल में। उसके लिए हमें क्या करना होता है, हर जगह हम लिख देते हैं टू। मान लो ये बाइनरी नंबर है, इस तरह से कोई भी बाइनरी नंबर मैं ले लेता हूँ, ठीक है, यहाँ पे हर जगह हम लिख देते हैं टू, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पावर लगाते हैं ज़ीरो वन टू थ्री फोर, ठीक है, एंड सो ऑन। अगर और बिट्स हैं तो और आप ऐसी पावर ऐसी बढ़ती चली जाएंगी, और उनको कर देते हैं हम क्या, प्लस। अब ये हुआ क्या, टू की पावर ज़ीरो वन, टू की पावर टू टू, टू की पावर टू फोर, टू की पावर थ्री एट, टू की पावर फोर सिक्सटीन, ठीक है। अब, अब आप देखिए जहाँ जहाँ वन है वो वो वैल्यू उठा लो। कहाँ वन है, एक तो यहाँ वन है मतलब सिक्सटीन प्लस, एक कहाँ पे वन है आपका, एक यहाँ पे वन है मतलब फोर प्लस, एक कहाँ पर वन है, यहाँ पर वन है मतलब वन, ठीक है। तो ये क्या हुआ आपका ट्वेंटी वन, ये डेसिमल में ट्वेंटी वन है, और अगर आप बाइनरी में देखोगे ट्वेंटी वन का रिप्रेजेंटेशन तो ये है, ठीक है। ये आपका क्या था, ये आपका था बाइनरी टू डेसिमल आप कैसे कन्वर्ट करते हो, ओके। चलिए आपको बाइनरी टू डेसिमल हो गया। अब मैं ये चीज़ क्यों समझा रहा हूँ मैं बताता हूँ, ठीक है। अब मान लीजिए आ, हमारा एन जो था स्टार्टिंग में थ्री था, सपोज, ठीक है। तो हमारा जो लॉजिक था वो ये था and n n minus one, ठीक है। तो यहाँ पे मैं कर दूँ थ्री एंड टू। अब इसका मतलब क्या हुआ, ठीक है। अब हम यहाँ क्या करेंगे, यहाँ पे हम एंड बिटवाइज करेंगे। इसका मतलब क्या हुआ, जो बिट्स होंगी उसमें एंड ऑपरेटर लगाएंगे, ठीक है। तो अगर मैं बात करूँ थ्री की, ठीक है, सो थ्री में अगर आपकी मैं बात करूँ, ये आपका ज़ीरो के लिए हो गया, ये वन के लिए हो गया, टू के लिए हो गया, थ्री के लिए हो गया, ये क्या है ज़ीरो ज़ीरो वन वन, ठीक है। ये मैं बात करता हूँ ज़ीरो ज़ीरो वन वन, ठीक। टू के लिए आप क्या करोगे, सेकंड पोजीशन पे आप क्या कर दोगे, वन कर दोगे, बाकी सब ज़ीरो। क्या हमने थ्री का सही लिया है? हम्म, टू का हमने सही लिया है, हाँ जी, ठीक है। सो यहाँ पे आप एक चीज़ देखिए, ठीक है, क्या एंड ऑपरेटर करता क्या है, एंड ऑपरेटर आपका क्या करता है, अगर आपका वन वन होगा, ठीक है, तभी वो वन रिटर्न करेगा, अदरवाइज हर जगह पे आपका क्या आ जाएगा, ज़ीरो। तो देखो वन और zero zero, one one one, zero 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 zero, यहाँ पे आपको क्या मिला, टू, टू मिला, हाँ जी, ठीक है। क्या ये ज़ीरो के इक्वल है, क्योंकि हमें तो इसका आउटपुट जो है ज़ीरो चाहिए, नहीं, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, ये आपका टू की पावर्स पे नहीं है। अब भाई ये आपने ऐसे कैसे कह दिया, ठीक है, ये तो आपने अपना एग्जाम्पल दे दिया, ठीक है। अब आप और कोई एग्जाम्पल भी तो हमें दिखाओ जिससे हमें कंफर्म हो जाए। अच्छा चलो ठीक है भाई, वो भी देखते हैं। सपोज मैंने एन is equal to ले लिया यहाँ पे एट, ठीक है, तो यहाँ क्या हो जाएगा, eight and seven according to n and n minus one, ठीक है। अच्छा अब एट के सेवन के लिए आपका क्या आएगा, ठीक है, पहले एट के लिए लेते हैं। यहाँ पे एट के लिए डायरेक्ट हमें पता है कि ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है, यहाँ पे वन टू फोर एट, ठीक है। तो इसकी बिट मैं डायरेक्टली लिख रहा हूँ, ठीक है, आप निकाल के चेक कर सकते हैं। तो ये आपका किसका रिप्रेजेंटेशन है बाइनरी का, एट का, ठीक है। ऐसी सेवन में कहाँ आ जाएगा, four two one seven, four two one seven. अब एक बार आप देखिए यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, टोटल आपका क्या आ गया, ज़ीरो। तो क्या एन is equal to eight आपका टू की पावर में है? है, ठीक है, हाँ जी भैया है। क्यों? क्योंकि इसका जो एंड ऑपरेटर आपने निकाला वो आपका क्या आ गया, ज़ीरो। और अगर ज़ीरो आ जाता है तो हम क्या कहेंगे कि भैया जो हमने लॉजिक लगाया था Python में, ठीक है, कि n and n minus one is equal to is equal to zero, ये कंडीशन अगर ट्रू होगी तभी आपका ट्रू रिटर्न होगा, ठीक है। देखो यहाँ पे मिल गया। अब आप कहोगे भाई एट है, तो मान लो मैं सिक्स का करके दिखाऊं, ठीक है, तो सिक्स के लिए देखते हैं। अगर ये थोड़ा ज़्यादा लंबा जा रहा है लेकिन मैं आपको पूरा एक्सप्लेन कर रहा हूँ इसको, ये लास्ट है सिक्स, ठीक है। मान लीजिए आपका सिक्स है, आप चाहो तो सिक्सटीन के लिए चेक कर लो, चाहो तो सिक्सटी फोर के लिए चेक करो, ठीक है, या थर्टी के लिए चेक करो, आपको पता चल जाएगा।
ठीक है। अब यहाँ पे मान लीजिए सिक्स है एंड फाइव, ठीक है। सिक्स के लिए मेरे पास क्या होगा, सिक्स के लिए अगर मैं बनाऊंगा ज़ीरो वन वन ज़ीरो, ठीक है। फाइव के लिए मैं क्या बनाऊंगा, वन ज़ीरो वन ज़ीरो, ठीक है। ये आपका रिप्रेजेंटेशन है सिक्स का, ये रिप्रेजेंटेशन है फाइव का, इनके बीच में लगा रहा हूँ एंड, ठीक है। Zero one zero zero one zero, यहाँ पे देखो वन आ गया, इसका मतलब ये नॉट इक्वल टू ज़ीरो, ठीक है। तो ये आपको दिखाता है कि भाई अगर आप n and n minus one करोगे और अगर वो आपका आउटपुट ज़ीरो आ जाता है तो डेफिनेटली वो आपका क्या होगा, पावर ऑफ टू होगा, ठीक है। सो यहाँ पे देखिए यही आपका काम हो रहा है। वहाँ पे जैसे अदर्स में हमने क्या चेक किया, लूप लगाया, रिकर्सन किया, ठीक है, सारी चीज़ें करी, लेकिन Python में हमें वो चीज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ी, डायरेक्टली हमारी एक लाइन से काम हो गया, ठीक है। तो ये तरीका था Python में लिखने का, ठीक है। Python में आप चाहो तो इसको भी लिख सकते हो, ये मैं आपको टास्क दे रहा हूँ, ठीक है। और आप कमेंट में आउटपुट मुझे दीजिएगा, Python में इसी सेम चीज़ को कैसे सॉल्व कर सकते हैं, अगर आप मुझे सॉल्व करके देंगे, ठीक है, अगर पॉसिबल है, ठीक है, तो डेफिनेटली मैं आपको कुछ गिफ्ट तो ज़रूर दूंगा यार, ठीक है। और मेरा गिफ्ट जो होता है डेफिनेटली डिपेंड नहीं करता प्राइस वगैरह पे, मेरा कंटेंट बेस्ड होता है, ठीक है। सारे गिफ्ट मेरे जो होंगे कंटेंट पे बेस्ड होंगे, मैं कुछ भी आपको दूंगा तो कंटेंट ही प्रोवाइड करूंगा, वो कंटेंट ऐसा नहीं होगा कि बस है भाई, ठीक है, एकदम सॉलिड होगा, क्योंकि बहुत मेहनत लगी है मुझे, ठीक है, कंटेंट बनाने में। जो चीज़ें मैं अभी स्टार्ट किया हूँ, तो पिछले एक डेढ़ साल से मैं इन्हीं चीज़ों पे वर्क कर रहा था, ठीक है। सो उसके बाद मैंने सारी चीज़ें निकाली हैं और अब सेटअप हो गया है, तो अब मैं अपने कंटेंट को आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है, ठीक है। चलिए दोस्तों, सो आज के लिए इतना ही, ठीक है। और अगली प्रॉब्लम हम स्टार्ट करेंगे, ठीक है। वो प्रॉब्लम कौन सी होगी, पावर ऑफ थ्री, ठीक है। कैसे हम पावर ऑफ थ्री को सॉल्व करेंगे। अब आप पावर ऑफ टू समझ गए हो तो आपको थोड़ा बहुत आइडिया हो गया होगा भाई पावर ऑफ थ्री में क्या होगा, थ्री की पावर जीरो, थ्री की पावर वन, थ्री की पावर टू, थ्री की पावर थ्री, जो भी आउटपुट होगा वो आपका डिजिट आपको चेक करनी है क्या वो थ्री की पावर में है या नहीं है, या सिंपल अगर, ठीक है, थ्री की टेबल की बात नहीं कर रहा हूँ, थ्री की पावर की बात कर रहा हूँ। बहुत सारी जो आपके डेवलपर्स हैं थोड़ा कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार थ्री की पावर का मतलब हो गया three into one, three into two, three into three, नहीं, ठीक है। थ्री की पावर जीरो का मतलब हो गया थ्री इंटू जीरो, ठीक है, सॉरी थ्री इंटू वन, क्योंकि किसी की पावर जीरो होती है तो वन आ जाता है। फिर थ्री की पावर वन के लिए हो गया थ्री इंटू वन, ठीक है। थ्री की पावर टू के लिए हो गया three into three, three power three के लिए हो गया three into three into three, that means zero sorry one three कितना, नाइन, ठीक है, फिर ट्वेंटी सेवन, इस तरह से ये जो आपका है पावर ऑफ थ्री में आता है, ठीक है। तो इस प्रॉब्लम को आप पहले पढ़ लीजिएगा, नेक्स्ट प्रॉब्लम हम यही सॉल्व करेंगे और नाइन्टी चीज़ परसेंट चीज़ें हम आपका देखिए यहीं से निकाल देंगे आपकी कंडीशंस को, ठीक है। ये एन इज़ टू ज़ीरो आता है, या आपका इनपुट ट्वेंटी सेवन है तो क्या आउटपुट आना चाहिए, अगर एन की वैल्यू माइनस में है तब आपका क्या रिटर्न होना चाहिए, ठीक है। देखिए यहाँ पे इसने ये कंडीशन भी लगा दी कि भैया अगर तुम एन तुम्हारा माइनस में है तो भी फॉल्स कर दो, तो वो आपकी कौन सी कंडीशन है, आप सिंपल चेक कर लो कि भाई क्या मेरी डिजिट वन से छोटी है। अगर एन आपका वन से छोटा है, ठीक है, या ज़ीरो से छोटा है तो आपका क्या करना है, आपको फॉल्स रिटर्न करना है। यहाँ पे आपका क्या है, ज़ीरो पे भी क्या हो रहा है, यहाँ पे फॉल्स हो रहा है, तो आप एन, चलो ये मैं आपको तभी समझाऊंगा, ठीक है, क्योंकि अब आपको थोड़ा क्लियर हो गया होगा, लेकिन मैं नहीं चाहता आप पे ज़्यादा बर्डन पड़े, ठीक है। तो आप पहले पावर ऑफ टू को अच्छे से समझिए, करके देखिए, अलग अगर आपको तरीका और कोई आपके माइंड में कॉन्सेप्ट आ रहा है तो डेफिनेटली आप उसको करिए, कमेंट आउट करिए, ठीक है। मैं उसको आगे जाके आपका नेक्स्ट लेक्चर में शाउट आउट करूँगा, ठीक है, आपका नेम जो भी सॉल्व करके कमेंट करेगा या डालेगा, ठीक है। सो ठीक है दोस्तों, और मे भी हो सकता है आप इस वीडियो को एक महीने बाद, दो महीने बाद भी देखो, ठीक है। तो मैं शाउट आउट कैसे करूँगा, डेफिनेटली मैं करूँगा, क्योंकि कमेंट मेरे पे आ जाते हैं, तो उस टाइम पे जो प्रेजेंट मेरा कोड चल रहा होगा, ठीक है, या कोई भी आपका वीडियो चल रहा होगा, तो वहाँ पे मैं आपका जरूर शाउट आउट करूँगा नेम आपका, ठीक है। So okay guys, take care. और हाँ लास्टली भाई लाइक सब्सक्राइब कमेंट प्लीज़ करिएगा, ठीक है, क्योंकि आप करेंगे तो मैं थोड़ा सा मोटिवेट होऊंगा, और, और जब मैं मोटिवेट होऊंगा तो और मैं अच्छे से आपको एक्सप्लेन करूँगा। डेफिनेटली नहीं भी होऊंगा मोटिवेट तो भी करूँगा, ठीक है, उसकी कोई बात नहीं है, लेकिन हाँ आप करोगे तो मुझे और थोड़ा अच्छा लगेगा। ओके चले दोस्तों, मिलते हैं फिर बाद में। Take care, good night.